गुड मॉर्निंग चौल आज की जो वीडियो वो है राइटिंग टास्क टू के ऊपर और ये जो वीडियो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं वो अकेडमिक और जनरल दूनों बच्चों के लिए हैं और कौन-कौन से अपने टॉपिक प्रिपेर करने इस वीडियो में हम बताए तो जादा टाइम बेस ना करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं जो बेस तरीका क्राइम को रेडियोस करने का क्राइम को कम करने का जो यंग पीपल में जादा हो रहा है तो वो अपने पैरेंट्स जो मतलब जो पैरेंटिंग स्किल्स है वो होनी चाहिए पैरेंट्स को पैरेंट्स को मतलब इन चीजों की शिक्षा देनी चाहिए अपने बच्चों को तो आप agree करते हो या disagree करते हो third है in many countries the proportion of older people is steadily increasing बहुत सारी countries में जो proportion है older people का जो गिंती है बहुत जादा बढ़ रही है दीरे-दीर does this trend have more positive or negative effect on the society तो ये positive effect है या negative effect society के ऊपर next, rise in the production of consumer good result in damage of natural environment what are causes and solutions जो लगातार consumer good मतलब की चीजों की कीमते बढ़ रही है production बढ़ रही है तो उसका जो result है वो ये आ रहा है कि environment के उपर बहुत जदा बुरा impact पढ़ रहा है खतम कर रहा है environment को तो क्या कौन-कौन से कारण हो सकते है और कौन-कौन से solution in some countries people are possible to have wide variety of foods have been transported all over the world to what extent benefit of all development out with a drug कुछ कंट्रीज में जो जो लोग है वो बहुत सारे जो foods है वो ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं पूरे वर्ड में तो क्या इसके benefits जादा है अब इनकी कमियों से next statement है some people think in this modern world getting old is entirely bad however other believe that the life of old people is much better more than it was in the past discuss both views and give your opinion कुछ लोग यह सोचते है कि इस modern world में जो बुडे हो रहे है वो बुरी चीज है तो दूसरी तरफ वो लोग है जो सोचते हैं कि जो old people की life है वो जादा अच्छी होगी है पास्ट से तो दोनों भी उसके बारे में discuss करेंगे और साथ ही साथ अपना ओपीनियन शेयर करेंगे कुछ लोग सोचते हैं कि हर एक बंदे को राइट है कि वो युनिवर्सिटी से एजुकेशन ले सके और यह फ्री होने चाहिए हर एक बच्चे के लिए और यह नहीं सोचना चाहिए गवर्मेंट को कि वो फाइमेंचली बैक्राउंड उसकी क्या है कि वो अमीर है यह गरीद है तो कितनी हतक आप डिसेग्री करते हो कितनी हतक एग्री करते है नेक्स्ट है जो क्राइम्स और बहुत सारी जो चीज़ें जो टीवी के उपर दिखाए जाती है उसका बैद रिसल्ट आ रहा है तो यह जो इस टाइप की इंफोर्मेशन देते हैं उनको उन पे रोक लगाने चाहिए कितनी हतक एग्री करते हो कितनी हतक डिसेग्री करते हो नाइन जो स्टेटमेंट आपके पास वो है और दूसरी तरफ वो लोग है जो सोचते है कि उनको सेवन एज से पहले स्कूल नहीं स्टार्ट करना चाहिए तो दोनों भी उसके बार में डिसकस करेंगे और साथ ही साथ अपना ओपीनियन अगर एक बंदा मूव करता एक सिटी से दूसरी सिटी अपनी जॉब के लिए और अपने पैरंट से अपनी फैमली से दूर रहता है तो क्या अडवांटेज जाता है डिसअडवांटेज से लास्ट जो स्टेटमेंट है कुछ लोग सोचते है कि टेकनोलोजी ने हमारी लाइफ को बहुत ज़दा कॉम्टिकेटर बना दिया और स्लेशन यह है कि वह सिंपल लाइफ को बढ़ावा दे रहा है विदाउट तेकनोलोजी कि टेकनोलोजी के इलावा जो सलूशन वो है कि अपनी सिंपल लाइफ को बढ़ावा दो और क्या आप एगरी करते हो या डिसेगरी करते हो कितने हर तक सो ये हमने आपके साथ स्टेटमेंट शेयर की टास्क टू की और आपने ये प्रिपेर करनी है 90% शेयर है कि इन में से ही आप से स्टेटमेंट पूछी जाएंगे एक्जाम में तो एक बार जरूर देख लेना और प्रिपेर कर लेना थैंक यू